हेलो, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो ugeac के जो भी अभ्यर्थी हैं ध्यानपूर्वक देख लीजिए। तेईस दस दो हज़ार चौबीस को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद, counselling होने के बाद कितना seat बचा है, आप लोग इधर इंस्टीट्यूट नेम, ब्रांच नेम और यहाँ पर वैकेंट seat रिपोर्ट देखेंगे। U R, S C, S T, E B C, B C, R C G, E W S, S M Q quota और टोटल seat. तो टोटल seat की संख्या इधर आप लोग इस रो में देख पाएंगे, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। यहाँ पर इंस्टीट्यूट नेम, जो भी इंस्टीट्यूट में आप लोग एडमिशन लेना चाह रहे होंगे जो भी डिस्ट्रिक्ट में, तो आप लोग अपना देख लीजिएगा। और यहाँ पर आपका ब्रांच नेम दिया गया है, ठीक है। कंप्यू-, computer engineering, civil engineering, three D animation, graphics, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप लोग अपना देख लीजिएगा जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते होंगे, ठीक है। तो इस पीडीएफ को जो है डाउनलोड कर लीजिएगा, ओके। तो इस पीडीएफ का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। और आप सभी देख लीजिएगा अपने डिस्ट्रिक्ट में जो है कितना seat बचा हुआ है, क्लियर। तो चलिए इसको स्क्रॉल करके हम नीचे ले चलते हैं, ठीक है। अरवल हो गया, औरंगाबाद हो गया, बांका हो गया, भोजपुर डिस्ट्रिक्ट हो गया, बक्सर, बक्सर गोपालगंज हो गया, जमुई, जहानाबाद, कैमूर, खगड़िया, उसके बाद मधुबनी, नवादा, शेखपुरा, सिवान, वैशाली, मुंगेर, किशनगंज। धीरे धीरे इसको जो है वीडियो को पॉज करके आप लोग देख लीजिएगा। किशनगंज हो गया, कटिहार हो गया, छपरा हो गया, मोतिहारी हो गया, मुजफ्फरपुर, ठीक है। इस तरीके से जो है आप लोग अपना देख लीजिएगा। पुरैनिया कॉलेज में है, बेगूसराय, सासाराम हो गया, सीतामढ़ी, सहरसा, उसके बाद अररिया डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर देख सकते हैं, सुपौल, पटना, बीटा, पटना का seat ये रहा आप सभी का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है बख्तियारपुर का है, मधेपुरा है, दरभंगा का यहाँ पर जो है दरभंगा गया। इस तरीके से जो आप लोग स्क्रॉल करके चंपारण डिस्ट्रिक्ट का, शिवहर जिला, लखीसराय, समस्तीपुर, अरवल, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। अंत में आप लोग को टोटल seat जो हम बताने वाले हैं, औरंगाबाद, बांका डिस्ट्रिक्ट, भोजपुर, बक्सर, गोपालगंज, ठीक है। तो इस तरीके से जो आप लोग देख लीजिएगा अपना टोटल seat कितना बचा रहा है। तो चलिए यहाँ पर नीचे देख लेते हैं टोटल seat जो है कितना बचा हुआ है।
तो सबसे एंड में आएंगे तो टोटल seat जो है आप लोग को दिख जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्क्रॉल करके चलते हैं नीचे और यहाँ पर देखिए टोटल seat की संख्या जो है दिया गया है। तो चौंतीस सौ पचहत्तर seat टोटल खाली है, ठीक है। और कैटेगरी के अनुसार आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी के अनुसार जो है यहाँ पर दिया गया है seat, ठीक है। तो इसको थोड़ा जो है इस तरीके से आप लोग देख लीजिएगा। रो वाइज you are category का जो है यहाँ पर शो होगा, ठीक है। एस सी एस टी का यहाँ पर शो होगा, तो इस सेक्शन में देख लीजिएगा। ओके, तो ये जो seat है आप लोग को तेईस दस दो हज़ार चौबीस को जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद जितना seat बचा हुआ है वो सभी सीटें हैं, इसी पर जो है अभी एडमिशन चल रहा है आप सभी का, ठीक है। तो चलिए इसका जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप लोग जो है डाउनलोड करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।